May I come in, sir?
Yes please do.
Good morning sir.
Good morning, please take your seat.
Thank you sir.
आप Narayan Singh हैं।
Yes sir.
Narayan, जैसा कि आपको विदित है, हम लोग यथासंभव हर सुरक्षा मानक को पालन करने की कोशिश कर रहे हैं कोविड को लेकर।
Yes. यस.
आपके और हमारे बीच इसलिए एक पर्याप्त डिस्टेंस रखा गया है, ठीक है।
Yes.
हम लोग सामान्यतः मास्क पहने रहते हैं, केवल जिस समय सवाल पूछ रहे हैं तब मास्क उतार रहे हैं। आपके पास भी ये विकल्प है कि आप अगर मास्क में कंफर्टेबल हैं तो मास्क के साथ इंटरव्यू दे सकते हैं, और अगर आप Mask उतार के ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, सहज लगते हैं, तो आप मास्क उतार के भी इंटरव्यू दे सकते हैं, ठीक है।
Yes.
आ, क्या करें करना चाहेंगे आप?
मास्क पहन के कंफर्टेबल.
ठीक है, तो एक बार आप मास्क उतारेंगे तो मैं आपका ज़रा चेहरा वेरीफाई कर लूँगा।
यस.
आप Narayan Singh हैं जो कि जैसलमेर से हैं।
Yes sir.
ठीक है नारायण, तो बातचीत शुरू करें।
Yes
Narayan, पहले तो ये बताइए कि आपने ये कानों में आभूषण क्यों पहने हुए हैं?
सर. हमारे पश्चिमी राजस्थान में ये शुरू से ये परंपरा रही है कि मतलब शुरू से यही रहा है कि जो भी बच्चा जन्मता है तो कुछ समय बाद उसका वो कर्ण छिद्र होता है और उसमें आभूषण पहनने की ये परंपरा है, इसलिए मैंने ये पहना।
वो तो ठीक है, लेकिन सामान्यतः पूरी दुनिया में आमतौर पर ईयर पियर्सिंग जो है वो पुरुष नहीं कराते रहे हैं।
यस।
तो आपको ऐसा कराने से जब आप सभ्य स्थानों पर होते हैं ऑकवर्ड महसूस नहीं होता?
नहीं सर, मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता क्योंकि हमारे इधर शुरू से यही परंपरा रही है लौंग पहनने की।
ओके, क्या क्या इसका उद्गम है, क्यों ऐसा रहा है बताइए?
सर, कर्ण छिद्र के पीछे ये है कि इसमें इससे यह एक सोलह संस्कारों में आता है पुरुष के, और इससे जो पुरुष में है रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता विकसित होती है। और
सोलह संस्कार क्या होते हैं और ये सोलह ही क्यों होते हैं?
सर ये तो सर वेदों में लिखा है।
किस वेद में लिखा है?
सॉरी सर, इतना कंफर्म मुझे पता नहीं है।
आपको पक्का पता है कि सोलह संस्कार वैदिक संस्कार हैं या सनातनी संस्कार है?
वैदिक संस्कार है
अच्छा, तो संस्कारों से संबंधित वेद कौन सा है?
सर, वेद का कंफर्म पता नहीं है।
चलिए कोई बात नहीं। नारायण, अपना परिचय दीजिए, बताइए अपने बारे में कुछ।
सर, मेरा नाम Narayan Singh है और मैं जैसलमेर का रहने वाला हूँ। मैंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा जैसलमेर से कंप्लीट की है और मैंने अपना graduation electronics and communication engineering से कंप्लीट किया है और वर्तमान में मैं पिछले छः महीने से शासन सचिवालय जयपुर में लिपिक ग्रेड टू के पद पर जीएडी डिपार्टमेंट कार्यरत हूँ।
अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग करके आए हैं तो आप क्लर्की क्यों कर रहे हैं?
यस सर, मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग करने के बाद सिविल सर्विसेज की तैयारी स्टार्ट कर दी थी। तो मैंने पहले तो आरएस का एग्ज़ाम दिया था, उसके बाद एलडीसी की जो भर्ती आई थी उसका मैंने एग्ज़ाम बीच में ऐसे ही दे दिया था और कहीं ना कहीं लाइफ को सिक्योर और बैलेंस करने के लिए मैंने ये ज्वाइन किया।
इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन आपने किया है, मुझे बताइए कि आपको एक दो ट्रांजिस्टर दिए जाएं, एक पीएनपी ट्रांजिस्टर है और एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है, कैसे पहचानेंगे?
यस yes सॉरी सर,
नहीं बता पा रहे। सिलिकॉन जर्मेनियम दोनों का हम सेमीकंडक्टर की तरह इस्तेमाल करते हैं, उसी वैलेंसी के बावजूद कार्बन को सेमीकंडक्टर की तरह इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा सकता?
यस सर. कार्बन में सर श्रृंखलन का गुण पाया जाता है, इसलिए।
उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? तो अच्छी बात है, बड़े बड़े चेन्स के सेमीकंडक्टर्स मिल जाएंगे।
सॉरी सर, पता नहीं।
नहीं पता है, चलिए कोई बात नहीं। सर
नारायण जी, ये बताइए कि जैसलमेर में जैसे सबसे कहते हैं ये सबसे न्यूनतम है वहाँ पर, तो जैसलमेर में राजस्थान के संदर्भ में क्या-क्या न्यूनतम है?
यस सर. सर, जैसलमेर में जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो जैसलमेर की संख्या सबसे कम है और जैसलमेर का घनत्व जो है वो भी सबसे कम है और जैसलमेर में जो विकास है वो भी कम है और साक्षरता में महिला साक्षरता और साक्षरता की दृष्टि से देखें उसमें भी जैसलमेर पिछड़ा हुआ है।
अच्छा, ये बताइए कि ऑप्टिकल फाइबर्स क्या होते हैं?
ऑप्टिकल फाइबर्स एक इलेक्ट्रॉनिक्स युक्ति है, इसकी सहायता से संचार संचार का एक माध्यम है इसमें
इलेक्ट्रॉनिक युक्ति से क्या मतलब है?
जिसमें इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह हो सके।
अच्छा अच्छा, इसका उपयोग कहाँ लेते हैं हम?
सर कम्युनिकेशन में इसका यूज़ होता है, जैसे ब्रॉडबैंड में।
किसके बने होते हैं? प्लेटिनम के बने होते हैं या सिल्वर के बने होते हैं?
सर सिल्वर के बने हो।
सिल्वर के बने होते हैं। हमारे शरीर में भी इसका कोई यूज़ हो सकता है?
सर चिकित्सा के क्षेत्र में इसका यूज़ हो के
इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजी क्या है?
टेक्नोलॉजी का यूज़ करके और इंफॉर्मेशन को मतलब सब तक पहुंचाना।
नेटवर्क कितने प्रकार के होते हैं?
सॉरी सर, इसका पता नहीं।
अच्छा, ये बताइए कि नीम बैंक जो है राजस्थान में कहाँ पर स्थापित किया गया है?
नीम बैंक का सर, सॉरी सर, इसका मुझे पता नहीं।
ओके, कोई बात नहीं। ये सुग्गा माता या सांगिया माता जो है ये कौन से कुल की देवी है?
यस सर, ये भाटी राजवंश की कुलदेवी है।
भाटी राजवंश जो है जैसलमेर में किसने बसाया?
सर ये राजा राजा भूपत ने, भूपत भूपत भाटी ने।
भूपत ने। आप शतरंज खेलते हैं तो मिनिमम कितनी चाल में आप चेक और मैट कर सकते हैं?
सर चार चाल।
चार चाल में। क्या आज तक विश्व इतिहास में कभी ऐसा हुआ है कि चार चाल में किसी प्रतियोगिता में ऐसा हुआ है?
सर इसका मुझे आइडिया नहीं।
इसका नहीं पता। चलिए बताइए कि आयाम क्या होता है, एम्पलीट्यूड?
सर जो वेव होती है वो
एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी में क्या रिलेशन है?
फ्रीक्वेंसी सर पर मिनट में कितने साइकिल
दोनों में रिलेशन क्या है, एम्पलीट्यूड में और फ्रीक्वेंसी में?
एक दूसरे के रिवर्स प्रोपोर्शनल होते हैं,
रिवर्स प्रोपोर्शनल या इनवर्स प्रोपोर्शनल?
Inverse proportional.
अच्छा, ठीक बात है। अच्छा, आज के दिन की कोई विशेषता है?
आज के दिन की, आज सर नौसेना दिवस।
हम्म, अच्छा, और इसके अलावा इतिहास के संदर्भ में देखें तो
इतिहास के संदर्भ में
आज के दिन सती प्रथा पर रोक लगी थी, ठीक है ना, 1829 के अंदर।
यस सर।
चलिए बताइए, पोलराइजेशन ऑफ लाइट क्या है?
सॉरी सर, अभी इस फील्ड को छोड़े हुए काफ़ी समय हो,
चलिए, वुड फॉसिल्स पार्क में जो फॉसिल्स हमें मिलते हैं वो लगभग कितने पुराने हैं?
एक सौ अठारह, एक सौ अस्सी मिलियन साल पुराने,
180 मिलियन। एक मिलियन में कितने साल?
दस लाख।
10 लाख। ओके, आरटीडीसी का कौन सा होटल जैसलमेर में है?
सॉरी सर, इसका पता नहीं।
ओके, कोई बात नहीं। ये बताइए, जैसलमेर में पेयजल की आपूर्ति कहाँ से होती है?
इंदिरा गांधी नहर से सर।
इंदिरा गांधी नहर से।
यस।
तो गड़सीसर झील का क्या है वहाँ पर रोल?
गड़सीसर झील तो सर वो तो एक प्राकृतिक दृष्टि और सांस्कृतिक दृष्टि से उसका रोल है और पर्यटन की दृष्टि से।
कुचामन कौन क्यों पॉपुलर है?
हवेलियों के लिए सर, हवेली और कुचामन का एक किला है,
और किला और गढ़ में क्या अंतर?
एक ही है sir.
Sir please.
Narayan, आप मुझे ये बताइए कि राजस्थान में कितने नेशनल पार्क्स हैं?
Yes sir. तीन है सर,
तीन है कि पाँच हैं?
तीन है सर।
तीन है। बताइए नाम।
एक मुकुंदरा हिल्स है, केवलादेव अभ्यारण्य है, एक रणथंभौर का।
ठीक है जी, बिल्कुल। Ranthambore.
Yes
Desert national park
आपने सरिस्का का नाम नहीं लिया?
Sariska.
Sir, इसका सर टाइगर रिजर्व है,
सरिस्का नेशनल पार्क नहीं है।
नहीं जहाँ तक मुझे पता है सर ये नहीं।
अच्छा, नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व में क्या अंतर है?
टाइगर रिजर्व में सर केवल टाइगर्स की देखभाल और ऐसा नहीं, लेकिन मुख्यतः टाइगर पर ध्यान दिया जाता है और नेशनल पार्क में सारे जीव जंतु और इसमें जैव विविधता का ज़्यादा ध्यान दिया जाता है।
केवल टाइगर ही रह सकते हैं? अच्छा, अगर किसी टाइगर रिजर्व में टाइगर नहीं है तो भी उसको टाइगर रिजर्व बने रहने दिया जाता है या उसका जो भी है ये वापस ले लिया जाता है रिकॉग्निशन?
सॉरी सर, इसका पता नहीं।
नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को कौन हेड करता है?
सॉरी सर, इसका पता नहीं।
अच्छा, मुझे ये बताइए कि संवैधानिक पीठ से क्या समझते हैं आप?
जब कोर्ट में कोई ऐसा मामला हो जिसमें संविधान की व्याख्या की आवश्यकता हो तो
हम्म, ये किसी भी कोर्ट में हो सकता है या सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही पॉसिबल है?
सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में सर।
हाई कोर्ट में भी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठती है?
यस सर,
अच्छा, और आप मुझे बताइए कि ये कितने जजेस होने चाहिए?
तीन भी हो सकते हैं, और पांच भी हो सकते हैं।
तीन भी होने से उसको संवैधानिक पीठ कहा जा सकता है।
Yes sir.
अच्छा, एक राइट टू प्राइवेसी आया था, राइट टू प्राइवेसी आपको पता होगा, इस पर एक फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट का, तो किस नाम से जाना जाता है इस केस को?
Yes sir. सॉरी सर, नाम का पता नहीं। आधार कार्ड वाला है क्या सर?
आ, नहीं, आप देख लीजिएगा इसको।
Okay sir.
अच्छा, मुझे ये बताइए कि एक देशों का समूह है जिसे कहा जाता है बिम्स्टेक, इसमें कितने देश हैं या कौन-कौन से देश हैं?
इसमें आई थिंक सेवन कंट्रीज है।
बताइए नाम इनका।
Bangladesh, India, Myanmar and Sri Lanka, Nepal,
hmm hmm hmm
Bhutan,
और
Thailand.
Thailand. ठीक है, तो आप ये बताइए कि इसका कोई हेडक्वार्टर है और है तो कहाँ है बिम्स्टेक का?
सॉरी सर, हेडक्वार्टर का पता नहीं।
ठीक है, आप राजस्थान से आते हैं तो ये बताइए कि अभी राजस्थान सरकार ने हाल ही में एक फैसला लिया है कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध, और ऐसा कदम उठाने से राजस्थान देश का पहला राज्य बना है जिसने ऐसा कदम उठाया है।
यस
क्या है वो स्टेप?
सर, मास्क पहनने को अनिवार्य कर दिया है।
अनिवार्य कर दिया है। अच्छा, अभी आप जब बाहर से आए हैं तो आपने क्या देखा है, सड़क पे लोग इसका पालन कर रहे हैं?
सर, पूरे लोग इसका पालन नहीं कर रहे हैं।
तो आपको क्या लगता है कमी सरकार की है, लोगों की है, किसकी कमी है, या कानून कड़ा नहीं है?
सर, लोगों का यह दायित्व है कि वो ज़्यादा से सर
तो लोगों की जिम्मेदारी बनती है, सरकार ने अपना दायित्व पूरा कर दिया।
सर, सरकार का भी यह दायित्व बनता है कि वो इस कानून की कड़ाई से पालना की जाए और जो भी अगर कोई इस चीज़ को फॉलो नहीं कर रहा है।
ठीक है, thank you sir.
Okay Narayan, आप तो शतरंज खेलना पसंद करते हैं।
Yes sir.
बताइए कि अगर आपको बताया जाए कि bishop E four,
ये सब E four.
bishop cross E four, ये तीन एक साथ चालें हैं, ठीक है। पहली चाल बिशप ई फोर, दूसरा बिशप क्रॉस ई फोर, तीसरी बिशप क्रॉस ई फोर। बात समझ में आ गई?
Yes sir.
इसमें क्या गलती है?
तीसरी चाल सर ई फोर नहीं होगी वो सी पे होता है।
क्यों नहीं? बाकी तो पूरे तिरसठ खाने बचे पड़े हैं, उसकी चिंता मुझे नहीं। ई फोर क्यों नहीं हो सकती?
ई फोर सर एक बार हो गई चाल तो फिर बिशप
बिशप ई फोर, दूसरे वाले ने ई फोर काट दिया, सामने वाले ने फिर से ई फोर काट दिया, क्या दिक्कत है इसमें?
बिशप से ही कैसे काटेगा सर?
क्या दिक्कत क्या है? सीधा बताइए ना, सोच लीजिएगा। ये बताइए कि जब हम शतरंज देखते हैं तो शतरंज में जो पश्चिमी इंटरनेशनल तरीका है उसमें बिशप होता है, रुक होता है, किंग होता है, क्वीन होता है, पॉन होता है।
यस.
तो वहाँ कम से कम एक स्त्री दिखाई देती है, Queen.
Yes.
जब भारत में शतरंज खेला जाता है तो ऊँट, घोड़ा, हाथी और राजा और वजीर होता है।
यस.
यहाँ जो अकेली बेचारी स्त्री थी उसे भी हटा दिया गया, रानी की जगह पे भी वजीर ला दिया गया।
यस.
क्या भारतीय शतरंज अधिक पुरुषवादी है?
जैसे भारत में पुरुषवादी प्रथा शुरू से ही रही है तो कहीं ना कहीं इसको लेकर भी इसको देखा जा सकता।
क्या हम कह सकते हैं कि भारत में रानी की स्थिति पश्चिम में रानी की स्थिति से सामंती, दोनों सामंती वो हैं, ज़्यादा खराब थी? भारतीय रानियाँ ज़्यादा बेचारी थीं बनिस्बत पश्चिमी रानियों के,
पश्चिमी पश्चिमी विश्व से तुलना करें तो हमारे यहाँ महिलाओं की स्थिति कमज़ोर है।
कमज़ोर थी, और यही शतरंज के खेल में भी दिखाई देता है।
यस। शतरंज के खेल का सर, सर, सर पता नहीं इसको
शतरंज आप खेलते हैं तो आपको शतरंज के खेल का पता नहीं।
सर, मतलब ये हिंदी में इसको वज़ीर और इसके इसके पीछे क्या रीज़न है इसका पता नहीं।
ठीक है नारायण, कोई बात नहीं, आपसे बात करके अच्छा लगा, आप जा सकते हैं।
Thank you sir.
बैठिए नारायण, बताइए आपके हिसाब से आपका इंटरव्यू कैसा गया, कहाँ आपको लगता है कि आपने आत्मविश्वास से उत्तर ठीक दिए हैं और कहाँ लग रहा है कि सर यहाँ थोड़ी तैयारी चाहिए?
सर मेरा जो बैकग्राउंड है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन से, इसमें मैं थोड़ा वीक हूँ क्योंकि उस फील्ड को छोड़े हुए तीन से चार साल हो गए। इसमें विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है।
ठीक है।
और मेरी जो हॉबी है इसमें भी मुझे थोड़ा पढ़ने की।
देखिए नारायण, मुझे ना आपके ज्ञान से उतनी परेशानी नहीं हो रही, मुझे आपके कम्युनिकेशन से थोड़ा सा ज़्यादा परेशानी दिखाई दे रही है। सवालों के उत्तर तो आ सकते हैं, नहीं आ सकते, आप तैयारी करके जाएंगे तब भी हो सकता है चार सवालों के उत्तर ना आए, क्या फ़र्क पड़ना है, ठीक है ना।
यस।
तो तैयारी कीजिए, ये इंपॉर्टेंट है कि अपने बैकग्राउंड सब्जेक्ट को देख लीजिए, अपने स्टेट को देख लीजिए, अपने हॉबीज़ को देख लीजिए, वो तो ठीक बात है, मैं ये उसका उसके महत्व को कम नहीं कर रहा हूँ, लेकिन फ़िलहाल थोड़ा सा काम अपने व्यक्तित्व पे कीजिए।
ओके।
अभी क्या दिखाई दे रहा है, एक तो न जाने क्यों ऐसा लग रहा है कि आप उतने आत्मविश्वास के साथ डिलीवर नहीं कर रहे हैं, जो उत्तर आपको आते हैं वो भी आप आत्मविश्वास के साथ डिलीवर नहीं कर रहे हैं, और दूसरा कई बार आप गलत उत्तरों को डिलीवर मतलब गलत उत्तर दे रहे हैं और बोर्ड मेंबर जब आपको प्रॉम्प्ट भी कर रहे हैं तब आप उस पर विचार नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान से दोबारा से चीज़ों को देखिएगा, ये थोड़ा सा ज़रूरी चीज़ है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि गलत उत्तर बहुत नुकसान करता है, उत्तर ना देना उतना नुकसान नहीं करता है, लेकिन गलत उत्तर आपकी ईमानदारी पर सवाल उठाता है, आपकी इंटीग्रिटी को क्वेश्चनेबल बनाता है, डाउटफुल बनाता है, और अगर इंटीग्रिटी डाउटफुल है तो फिर सिविल सर्विसेज के लिए बड़ी दिक्कत होती है।
ओके। नहीं। Yes.
इसलिए जब सवाल को आपको पूरा पता है तभी आप उसको उत्तर को दीजिए, या अनुमान लगा रहे हैं तो परमिशन लेके अनुमान लगाइए, ठीक है ना।
Okay
आप कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को अच्छे से देखिएगा, आपको समझ में आएगा कि मैं इस बात पे इतना नाराज़ क्यों हूँ, ठीक है।
okay.
Otherwise सामान्यतः आप ठीक कर रहे हैं। अगर आप किसी पारिभाषिक शब्द को स्वयं बोलते हैं अपने आप उच्चारण करते हैं, तब आपके पास उसकी जानकारी होनी चाहिए, वरना उससे बच के निकल लेंगे। जैसे सोलह संस्कार मैंने नहीं बोला था, सोलह संस्कार आपने अपने आप आमंत्रण दिया था मुझे कि सर मुझसे सोलह संस्कार तो पूछ लीजिए, तो मैंने पूछ लिया। आप समझ पा रहे? वो आपका तैयार नहीं था क्योंकि वो शब्द आपका दिया हुआ था। अगर मेरा होता तो आपको नहीं पता होता, परेशानी नहीं थी।
Yes.
तो पारिभाषिक शब्दों को कभी तभी उच्चारण कीजिए जब आपके पास उनके बारे में जानकारी हो, नहीं तो आप कह सकते हैं सीधा सर परंपरा है, वो आसान चीज़ हो गई।
Yes.
और जैसे ही आपने उसे पारिभाषिक बना दिया सोलह संस्कार, तो लोग पूछेंगे बाकी पंद्रह बताओ, या इस तरह का कोई दूसरा सवाल पूछेंगे, ठीक है ना। तो अपने आप अपने, अपने ही जाल में नहीं उलझना है, उससे स्टीयर क्लियर। ये नॉर्मल तकनीकें हैं जिनसे आप कम कष्ट के साथ इंटरव्यू से निकल सकते हैं। बाकी आपका सिटिंग पोस्चर सही है, वॉल्यूम थोड़ा सा कम है, बढ़ सकता है, हैंड मूवमेंट ठीक है, आई कांटेक्ट ठीक है, फ्लो ठीक है। तो कुल मिला के आप अच्छे कैंडिडेट हैं। थोड़ी सी तैयारी देखेंगे, थोड़ा और आत्मविश्वास बढ़ाएंगे, बहुत अच्छे से इंटरव्यू दे पाएंगे। ठीक है, All the best.
Yes sir. Thank you sir. Thank you sir.